नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा डाबर ने अपने क्वार्टर वन के अपडेट्स दे दिए हैं और अपडेट्स क्या हैं कि जो पॉजिटिविटी है खास करके दो चीज़ों पे जिसका मैं बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था, आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। और कई निवेशक ये भी सोच रहे होंगे कि अगर वाकई में नंबर्स अच्छे हैं तो स्टॉक में गिरावट क्यों हो रही है। देखिए साफ बात है, ऑलरेडी ये जो तमाम चीज़ें हैं प्राइस इन हो चली हैं। 600 के आसपास एक ह्यूज रेजिस्टेंस था, ठीक है, और वहाँ से अब थोड़ी बहुत गिरावट अगर हो भी रही है तो मैं इसे कोई निगेटिविटी नहीं मानता हूँ। डाबर इंडिया में अगर आप देखेंगे तो मैंने जब भी वीडियो बनाया मैंने एक ही चीज़ कही है कि भाई लॉन्ग टर्म के बारे में सोचें और 500 के आसपास और अगर थोड़ा बहुत कभी 500 के नीचे जाता है तो एक्यूमुलेशन का अच्छा मौका होगा। और इससे एक डिसेंट से रिटर्न 500 के आसपास दिए थे, मेरे ख्याल से इसका 52 वीक लो 505 से 510 के बीच है दोस्तों, ठीक है। बट ये उस समय के बाद जब स्टॉक डाउन ट्रेंड में था। बट अब कौन से सेक्टर में परफॉर्मेंस अच्छी हुई है, क्या है पूरा रीज़न, तमाम चीज़ों में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके और साथ शेयर कीजिएगा। आपका और किसी स्टॉक में अगर कोई क्वेरी हो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा दोस्तों, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे Dabur India share quarter one update sees business growth at 10%। ये 10% क्या है तो देखिए डाबर इंडिया ने कहा है कि जो हेल्थ केयर है ना और एचपीसी बिजनेस है दोस्तों, उसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है और डबल डिजिट ग्रोथ दी गई है दोस्तों, backed by my mid single digit volume growth. यानी जो एक कमजोरी दिख रही थी अब वो पॉजिटिविटी में बढ़ते हुए दिखाई दे रही है और जो वॉल्यूम्स है वो भी अब मिड सिंगल डिजिट में बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आप आएंगे यहाँ पे दैट डाबर इंडिया थर्सडे को दोस्तों अपने बिजनेस अपडेट को लेकर के आए जून क्वार्टर के, और डाबर इंडिया का जो कंसोलिडेटेड बिजनेस है दोस्तों वो उससे कंसोलिडेटेड बिजनेस इंक्लूडेड, अब इसका जो कंसोलिडेटेड बिजनेस ये सामने लेकर के आ रहे हैं उसमें जो बादशाह मसाला इन्होंने जो एक्वायर किया था वो भी है, और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है register growth in excess of 10%, 10% से ज़्यादा की बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी, लेकिन ये पोस्ट बादशाह मसाला, ठीक है। आगे आप देखें, now the FMCG major said its international business may report a strong performance with double digit growth in constant currency terms, ठीक है। इतना ही नहीं, इंटरनेशनल बिजनेस भी एक अच्छी परफॉर्मेंस करता दिखाई दे रहा है और double digit growth constant currency के टर्म में चीज़ें देखने को मिल रही है। अच्छी चीज़ क्या है, जो इन्फ्लेशन है दोस्तों, महंगाई, वो काफ़ी हद तक सॉफ्ट हुई है दोस्तों इंटरनेशनल मार्केट, ठीक है, in international market having a positive impact on business. और इसका सीधा सीधा असर ये है कि भाई ओवरऑल बिजनेस का काफ़ी पॉजिटिव असर पड़ेगा, क्योंकि इन्फ्लेशन है ना दोस्तों एफएमसीजी कंपनीज को बहुत ज़्यादा परेशान किया था, ठीक है। इतना ही नहीं, जून क्वार्टर की जो मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी है वो ये है कि डाबर इंडिया ने कहा है कि भाई अर्बन इंडिया और रूरल इंडिया दोनों ने ही एक साइन ऑफ इंप्रूवमेंट दिखाया है। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही की जगह से इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। और अगर यकीन मानिए रूरल इंडिया ने अगर थोड़ी बहुत भी अगर, अगर पॉजिटिविटी दिखा दी तो ये नंबर्स के तौर पे और लॉन्ग टर्म के तौर पे ये काफ़ी अच्छी चीज़ होगी डाबर इंडिया और ओवरऑल एफ एम सी जी के लिए, ठीक है। आप देखिए इनका आगे कहना है कि one of the key contributing factor to this positive development has been reduction in inflation. देखिए जिस कारण से बहुत ज़्यादा दबाव, बहुत प्रॉब्लम थी, वो थी महंगाई। अब जब वही कम हो जाएगी तो भैया सबसे बड़ा पॉजिटिव डेवलपमेंट तो वही फैक्टर रहेगा, ठीक है। Sequential moderation in inflation has positively impact consumer spending power and is resulting in a gradual improvement in offtakes in industry, ठीक है। इतना ही नहीं, ये जो आप देख रहे हैं ना कि भाई साहब महंगाई में कमी आई है, तो इसके कारण जो कंज्यूमर है उसने अपनी जो खर्चे करने की जो क्षमता है उसे काफ़ी हद तक बढ़ा दी है। यानी आप समझिए कि ये तमाम चीज़ें अब काफ़ी पॉजिटिव करती दिखाई दे रही हैं, ठीक है। आगे है कि भैया जैसे पहले बताया डाबर इंडिया में क्या health care business, H P C business काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, double digit volume, mild double digit आपको वॉल्यूम ग्रोथ भी देखने को मिल रही है, ठीक है। अब अगर अपन आगे चलते हैं दोस्तों तो आप देखिए within HPC the home care category is expected to report value growth in high teens. अब आप समझिए कि देखिए होम केयर और पर्सनल केयर है ना दोस्तों, home and personal care segment बोलते हैं एचपीसी को। तो जो होम केयर कैटेगरी है दोस्तों उसने जो वैल्यू ग्रोथ है उसमें हाई टीन्स की ग्रोथ दिखाई है और ये बहुत पॉजिटिव चीज़ है। और जो ओवरऑल और हेयर केयर कैटेगरी दोस्तों उसे लो डबल डिजिट, लेकिन जो एफ एंड बी बिजनेस है in particular the summer centric beverages portfolio had a muted quarter due to unseasonal rain and a moderated summer. देखिए प्रॉब्लम बस यहाँ पे ये आ गई है कि जो उनकी समर पोर्टफोलियो थी ना, वो उसका जो बिजनेस है वो काफ़ी हद तक इम्पैक्ट हुआ है और रीज़न वही है दोस्तों अनसीजनल रेन, ठीक है। तो उसका असर भी इनके नंबर्स में साफ-साफ आपको देखने को मिल रहा है, ये इनका कहना है। लेकिन हाँ, जो होम केयर कैटेगरी है और ओरल हेयर केयर कैटेगरी है उसने थोड़ा ठीक अच्छा बिजनेस किया है, ठीक है। Consequently India business expected to post growth in high single digit. इतना ही नहीं, भारत का जो इंडिया बिजनेस है, यानी कह सकते हैं डाबर का जो इंडिया बिजनेस है वो काफ़ी अच्छा ग्रोथ दिखा रहा है हाई सिंगल डिजिट, यानी आठ नौ, सात आठ नौ के आसपास का, ठीक। पूरा हमको रिपोर्ट कब मिलेगी जब ये हम नंबर पेश करेंगे। डाबर इंडिया का ये कहना है, जिसकी सबकी नज़र है, बादशाह मसाला दोस्तों, बादशाह मसाला उसने काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम शो किया है और हाई टीन्स में दोस्तों ये बिजनेस आगे बढ़ रहा है। Adding that the reduction in inflation is expected to lead to year on year gross margin expansion.
और यकीन मानिए अगर ग्रॉस मार्जिन एक्सपेंशन होता है तो ये बहुत बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव चीज़ होगी, ना ही कंपनी के लिए, शेयर प्राइस के लिए भी। Now we are channelizing a major part of gross margin expansion toward ramping up advertising, advertising and promotion spend to ensure long term success. और देखिए जैसे ही, जैसे ही मार्जिन में प्रेशर कम होगा, कंपनी ये कह रही है हम उस पैसे के जो बचेंगे उसे एडवर्टीजमेंट में स्पेंड करें, क्योंकि पिछले कुछ समय से ना दोस्तों जो एड और एड है उसमें कमजोरी देखने को मिली है। रीज़न भाई अगर आप मार्जिन में प्रेशर है, आपका इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, तो आप कहाँ से एड और एड में निवेश कर पाएंगे या प्रमोशन में निवेश कर पाएंगे, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़ है। Consequently operating profit should grow in line with revenue growth, ठीक है। हाउएवर जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अंदर ग्रोथ वो lower than operating profit growth रही है। रीज़न जो ब्रांड अमोर्टाइजेशन एक्सपेंडिचर आया दोस्तों एक्विजिशन के कारण, जो बादशाह मसाला इन्होंने खरीदा उसके कारण कुछ प्रेशर साफ साफ देखने को मिल रहा है, जिसका असर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में कमजोरी के हिसाब से हमको देखने को मिला, ठीक। इतना ही नहीं, पूरे साल भर की बात करें तो डाबर इंडिया एक्सपेक्ट कर रही है दोस्तों ग्रॉस मार्जिन में इंप्रूवमेंट वो लगातार जारी रहेगी। ग्रॉस मार्जिन एक्सपेंशन दोस्तों will be allocated increasing ए, मैंने पहले बताया एड और प्रमोशन में स्पेंड किया जाएगा, is also expected to result improvement operating margin on an annual basis. बात करें ओवरऑल की तो बहुत ज़्यादा एनकरेज्ड है दोस्तों कंपनी, जो इंप्रूविंग ट्रेंड देख रही है दोस्तों, चाहे वो अर्बन हो चाहे रूरल इंडिया हो, और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा हर एक बिजनेस सेगमेंट में दोस्तों। आगे है we remain committed to driving growth and profitability while negative market challenges. देखिए एक चीज़ तो बड़ी पॉजिटिव है, नंबर्स अच्छे आ रहे हैं इस बार एफएमसीजी कंपनीज के, और मुझे ये लग रहा है कि यही कारण है कि एफएमसीजी की जो तमाम कंपनीज हैं वो एक प्रकार से तेज़ी दिखानी शुरू कर चुकी हैं दोस्तों, ठीक है। तो काफ़ी हद तक जो ये पॉजिटिविटी है ये ऑलरेडी शेयर के शेयर प्राइस प्राइसिंग हो चली है, शायद एक दो जंप आपको और देखने को मिली, बट कोई बहुत बड़ा रिटर्न आएगा यहाँ से ये मुझे इसमें कमी लगती है, क्योंकि देखिए पानी गिरना वापस से उतना ज़्यादा पूरे भारत में पानी गिरा नहीं है, इन्फ्लेशन वापस से बढ़ने की बात की जा रही है, तूर दाल ये तमाम चीज़ें कितनी ज़्यादा इन्फ्लेटेड हैं ये हम सबको पता है। तो इसका असर बाज़ार में देखने को मिलेगा, एफएमसीजी कंपनीज के शेयर प्राइस में देखने को मिलेगा। इस चीज़ के लिए प्लीज़ तैयार रहिएगा आप, ठीक है। तो ओवरऑल ये क्वार्टर अच्छा गया है, ये नो डाउट, बट अगर मानसून ठीक नहीं जाता है तो ये जो रिकवरी के पाथ में कंपनियां चल रही हैं उनको एक बहुत बहुत बड़ा झटका लगेगा। और एज अ निवेशक, खास करके रिटेल निवेशक, ये चीज़ हमारे दिमाग में ज़रूर ज़रूर होनी चाहिए दोस्तों। यहाँ तक जुड़े रहे, अपना कीमती समय दिया, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ये वीडियो का अंत है। जय हिंद।